नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna और मैं हूं कृष्णानंद सिंह। आज फिर उसी विषय वस्तु को लेकर उपस्थित हूं जो शिक्षक नियोजन से संबंधित है। और बहुत सारे कैंडिडेट्स का यह प्रश्न था कि आखिरकार जो काउंसलिंग की प्रक्रिया होती है वह कैसे संपन्न होती है, नियोजन इकाई के द्वारा वह काउंसलिंग किस प्रकार से संपन्न कराई जाती है। यह पहला प्रश्न था। और दूसरा प्रश्न है कि कम अंक वाले अर्थात जिसका मेधा अंक कम बन रहा है वह किस डेट में काउंसलिंग कराने के लिए जाए, उसके लिए कौन सा डेट उपयुक्त होगा। तो इसी दो प्रश्नों के समाधान के लिए यहाँ पे उपस्थित हूँ। तो चलिए इसको प्रारंभ करते हैं। तो सबसे पहले जो पहला प्रश्न था कि काउंसलिंग की प्रक्रिया किस प्रकार से संपन्न होती है और यह कैसे होती है, तो मुझे काउंसलिंग की प्रक्रिया अर्थात इसका जो प्रोसेस है काफ़ी नज़दीकी से देखने का मौका मिला है। मैं इस विभाग से ही संबंधित हूँ। तो उसमें सबसे पहले विभाग द्वारा अर्थात नियोजन इकाई द्वारा अवबंधित मेधा सूची की तैयारी और प्रकाशन तो किया ही जाता है, उसके साथ साथ जो मेधा सूची है उस पर आपत्ति की भी तिथि दी हुई है और आपत्ति का जो निराकरण है उसके बाद संपन्न किया जाता है। फिर अंतिम जो मेधा सूची का प्रकाशन है उसकी भी तिथि निर्धारित की गई है। उसके बाद अनुमोदन होता है और नियोजन इकाई के द्वारा मेधा सूची का जो सार्वजनिकरण है उस वह किया जाता है। अब यहाँ तक तो बात हो जाती है कि वह नियोजन इकाई का काम है, लेकिन इसके बाद की जो प्रक्रिया संपन्न होती है वह अभ्यर्थियों की होती है और जो काउंसलिंग स्थल है वहाँ पे अभ्यर्थी पहुँचता है। तो निश्चित रूप से जो पाँच जुलाई का काउंसलिंग नगर निकाय का है वहाँ पे अभ्यर्थी पहुँचेगा और पहुँचने के बाद वहाँ इंतज़ार करेगा और नियोजन इकाई के द्वारा एक लिस्ट जारी की जाएगी। वहाँ पे संभवतः उसे दीवार में चिपका दिया जाएगा और इसे इस प्रकार से मान के चलिए कि एक किसी भी कोटि में यदि पाँच कैंडिडेट्स हैं तो उसका वह बीस गुना या तो उस अपने सुविधा अनुसार वह सूची जारी करेगा, या तो फिर कहीं-कहीं लगभग जितनी भी सूचियां हैं उस नियोजन इकाई में जितने भी अभ्यर्थियों का फॉर्म जमा हुआ है उसे अवरोही क्रम में लिखकर मेधा के क्रम में अवरोही क्रम में सजाकर उसे साट दिया जाता है।
तो अब है क्या कि जिसका मेधा अंक सबसे हाई है उसे नियोजन इकाई के द्वारा लाउड स्पीकर या जैसे भी जिस साधन हो उसके द्वारा उसे कॉल किया जाएगा। कॉल करने के बाद यदि जो हाई नंबर पे है, एक नंबर पे है मेधाक्रम में, वह कैंडिडेट वहाँ पे उपस्थित नहीं है तो नियोजन इकाई के द्वारा तीन चांस दिया जाएगा, तीन बार उसे कॉल करेगा। उसके बाद अंततः उसका जो कॉलम है, जो रजिस्टर बनाया जाता है, उसमें अब्सेंट दर्ज किया जाएगा। उसके बाद फिर आती है बारी उसके नीचे क्रम वाले का, वह जाएगा, यदि वह नहीं है तो उसे अब्सेंट लिखेगा। उसके बाद तीसरे, चौथे, पाँचवें इस प्रकार से वह कॉल करते जाएगा और जब तक कि ना वहाँ पे पाँच अभ्यर्थी का काउंसलिंग हो जाता है तब तक यह प्रक्रिया जारी रहेगी। और जब पाँच का वहाँ पे फुल हो जाएगा कैंडिडेट्स तो काउंसलिंग की प्रक्रिया रोक दी जाती है। और उन अभ्यर्थियों से जिसका काउंसलिंग में सिलेक्शन हो चुका है उसका सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है जमा कर लिया जाएगा, क्योंकि शिक्षा विभाग के द्वारा यह गाइडलाइन पहले से जारी कर दी गई है कि वह अभ्यर्थी कहीं दूसरे जगह पुनः काउंसलिंग ना करा ले, इस वजह से वहाँ पे यह प्रतिबंध लगाया गया है। और सारे डॉक्यूमेंट्स जमा हो जाने के बाद फिर दूसरे दिन वह स्थापना को सूचित करेगा और वहाँ जाने के बाद उसका सारा जो भी सर्टिफिकेट है वह वेब पोर्टल यानी कि वहाँ कार्यालय का जो वेबसाइट है उस पर अपलोड होगा और अंततः उसकी जांच होगी और सबसे अंतिम प्रक्रिया हो जाती है उसे नियोजन पत्र मिलने की। तो यह तो हो गई काउंसलिंग कराने की प्रक्रिया किस प्रकार से होती है, संक्षेप में मैं इसे बताने का प्रयास किया। अब महत्वपूर्ण प्रश्न दूसरा है कि कम अंक वाले या तो एवरेज अंक वाले कब काउंसलिंग कराए और कहाँ कराए। तो यह प्रश्न सभी कैंडिडेट्स जिसका कम मेधा है उसके दिमाग में रन करता होगा और उनके मन में यही बात चलती होगी। मैं उनके मन की बात को मैं बता रहा हूँ। वह सोचता होगा कैंडिडेट्स कि मेरा मार्क्स तो कम है तो मेरा नगर निकाय में तो निश्चित रूप से काउंसलिंग होगा ही नहीं, तो वहाँ जाने से क्या फ़ायदा है। उसके बाद प्रखंड में जो हमसे कुछ हाई है वह जाएगा और हम पंचायत में आसानी से काउंसलिंग करा लूँगा। तो यह उनकी बड़ी भूल होगी मेरे दृष्टिकोण से। और संभवतः सभी कैंडिडेट्स इस बात को जानते भी होंगे कि वह कभी नहीं छोड़ेंगे किसी भी तिथि को। और मेरा भी यही सोच है, मेरा भी यही प्रश्न, वह जो प्रश्न था उसका जवाब भी यही होगा कि नगर निकाय का जो काउंसलिंग आपका पाँच जुलाई को प्रारंभ हो रहा है जिला मुख्यालय में, तो वहाँ भी जाकर आपको ट्राई करना है।
उसके बाद जो अगली तिथि है सात जुलाई, वहाँ भी जा कर के ट्राई करना है। फिर बारह जुलाई है, वहाँ भी आपको ट्राई करना है। तो यहाँ पे होगा क्या कि पाँच जुलाई को जिसका मेधा अंक ज़्यादा है वह सोचेगा कि चलो मैं नगर निकाय में नहीं जाता हूँ, क्योंकि उसको अपने ऊपर विश्वास है कि मेरा मेधा अंक काफ़ी हाई है, मैं पंचायत स्तर पर ही जाकर काउंसलिंग कराऊंगा। तो वैसी स्थिति में जिसका कम मार्क्स है, जिसका एवरेज मार्क्स है, वहाँ जाकर वह फंस सकता है। तो उस कैंडिडेट्स को मैं आगाह कराना चाहता हूँ, मैं उस कैंडिडेट्स को एडवाइस देना चाहता हूँ, मैं उस कैंडिडेट को सलाह देना चाहता हूँ कि आप जो पाँच जुलाई का नगर निकाय में काउंसलिंग का डेट निर्धारित किया गया है, वहाँ भी आप जाकर ट्राई कीजिए, बशर्ते आपका वहाँ नहीं हो। लेकिन यदि हाई मार्क्स वाले वहाँ पे नहीं पहुँचे तो निश्चित रूप से आपकी सफलता वहाँ पे निश्चित रूप से दर्ज की जाएगी और वहीं आप की काउंसलिंग होगी और आप सफल हो जाएंगे। उसके बाद जो सात जुलाई है, यदि नहीं हो पाया तो सात जुलाई में ट्राई करना है, वहाँ भी नहीं हो पाया तो बारह जुलाई में करना है। यदि वहाँ से जो सीट भरते आएगा नीचे की ओर, तो सात जुलाई के बाद जो बारह जुलाई होगा उसमें वहाँ पे फिक्स हो जाएगी आपकी काउंसलिंग। अब उन बातों का सारांश में मैं यदि कंक्लूज़न करूं तो जो सात जुलाई का नगर निकाय में काउंसलिंग की प्रक्रिया है उसमें भी आपको जाना है। यदि वहाँ नहीं सफल होए तो सात जुलाई में जाना है और बारह जुलाई में जाना है। और यह पाँच सात बारह जहाँ पे दिव्यांग शिक्षकों का फॉर्म नहीं इस बार डाला गया, यानी कि ग्यारह और पच्चीस का जो समय निर्धारित किया गया था, तो वह काउंसलिंग डेट है। उसके बाद आपको फिर ट्राई करना है, जहाँ पे दिव्यांग अभ्यर्थी का फॉर्म डाला गया था वहाँ भी तीन चांस मिलेगा। फिर दो अगस्त को वहाँ पे ट्राई करना है, फिर चार अगस्त को, फिर नौ अगस्त को। और यह जो छः चांसेस मिला आपको, निश्चित रूप से कहीं ना कहीं सफलता ज़रूर मिलेगी। तो मेरा कहने का यही तात्पर्य था कि जो भी काउंसलिंग डेट निर्धारित किया गया है विभाग की ओर से, उस छह जो मौका मिला है आपको, सभी में जाकर ट्राई करना है। और मैं हंड्रेड परसेंट विश्वास के साथ कह रहा हूँ कि कहीं ना कहीं आपका भाग्य, आपका किस्मत ज़रूर साथ देगा और आपकी सफलता मिलेगी और आप एक अच्छे और सुयोग्य शिक्षक बनने के लिए तैयार हो जाएंगे। Best of good luck. Thanks for watching. Good bye.